नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 30 अप्रैल सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। सीए फाइनल और सीए इंटरमीडिएट कोर्सेज की मई 2024 सत्र की परीक्षाओं को टाले जाने की मांग वाली याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने हस्तक्षेप से इनकार कर दिया। लोकसभा चुनाव के आधार पर आगामी दिनों में होने वाली सीए परीक्षा स्थगित करने को लेकर याचिका दायर की गई थी। इससे पहले दिल्ली हाईकोर्ट ने भी 8 अप्रैल को सुनवाई के बाद याचिका को खारिज कर दिया था। दोनों ही कोर्सेज के कुछ स्टूडेंट्स द्वारा दायर इस याचिका में मांग की गई थी कि इस सत्र की परीक्षाओं के लिए घोषित की गई संशोधित तिथियों में बदलाव किया जाए। बता दें कि the Institute of Chartered Accountants of India ने हाल ही में 19 मार्च 2024 को चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के फाइनल और इंटरमीडिएट कोर्सेज की मई 2024 के दौरान आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं की नई तारीखों का ऐलान किया था। राजस्थान में लोकसभा चुनाव संपन्न हो चुके हैं, लेकिन नेताओं का अभी भी एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर चालू है। इसी बीच कांग्रेस ने एक बार फिर चुनाव बाद अंतरकलह सामने आई है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सचिन पायलट पर उन्हीं की पार्टी से अजमेर प्रत्याशी ने बड़ा आरोप लगाया है। इस बार आरएलपी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन में चुनाव लड़ा। आरएलपी सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल ने भी पायलट को लेकर, मैंने सचिन पायलट से सभा के लिए टाइम मांगा था, लेकिन पूरे चुनाव में सचिन पायलट की यहाँ कोई भी रैली या सभा नहीं हो पाई, उनकी तरफ से टाइम नहीं मिल पाया। अजमेर से कांग्रेस प्रत्याशी रामचंद्र चौधरी ने पायलट पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा कि मैं खुद पायलट साहब को बुलाने जयपुर उनके घर गया था, उनसे प्रार्थना करके आया था और रोज करीब पाँच छह बार उनके स्टाफ से बात कर रहे थे, लेकिन वो पहले छत्तीसगढ़ चले गए और फिर केरला और हमको टाइम नहीं दिया। हरियाणा में नूंह की एक महिला ने पति की मौत के बाद घर से भागकर एक व्यक्ति से शादी कर ली। चौंकाने वाली बात यह है कि महिला सात बच्चों की मां है, जिसने उसने शादी की है वह भी पांच बच्चों का पिता है। दोनों मुस्लिम समुदाय से हैं और उन्होंने मुस्लिम रीति रिवाज से शादी की है। शादी के बाद कुछ दिन तक वे पुलिस के प्रोटेक्शन होम में रहे। अब दोनों ने पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट में जान का खतरा बताते हुए सुरक्षा की गुहार लगाई। हाईकोर्ट ने यह कहते हुए उनकी याचिका खारिज कर दी कि वे अपने सामाजिक दायित्व को समझें। साथ ही दोनों पर पचास हजार का जुर्माना भी लगाया। हालांकि बाद में उनकी आर्थिक हालत को ध्यान में रखकर जुर्माना राशि को माफ कर दिया। जज ने कहा कि दोनों के पहले विवाह से कुल बारह बच्चे हैं, कोर्ट इनको इग्नोर कैसे करेगा, बच्चों के भविष्य के बारे में भी सोचना पड़ेगा। पंजाब के अबोहर के थाना सिटी वन पुलिस ने सुंदर नगरी निवासी एक व्यक्ति को हनी ट्रैप में फंसाकर 40 लाख रुपए की ठगी का मामला सामने आया।
सिटी वन पुलिस थाने में सुंदर नगरी निवासी रविंदर ने दी रिपोर्ट में बताया कि 2-3 फरवरी 2023 को उसे अज्ञात नंबर से WhatsApp पर वीडियो कॉल आई, जिसमें लड़की ने अपना नाम नेहा शर्मा निवासी जयपुर बताया। जब उसने कॉल रिसीव किया तो लड़की ने बातचीत करते करते कपड़े उतारने शुरू कर दिए, जिस पर उसने कॉल कट कर दिया। तीन दिन बाद उसे गौरव मल्होत्रा नामक व्यक्ति का फोन आया, जिसने खुद को दिल्ली क्राइम ब्रांच का अधिकारी बताते हुए कहा कि आपकी वीडियो वायरल हो गई है, लड़की को गिरफ्तार कर लिया है। उसने मामला रफा दफा करने के लिए रुपए मांगे, जिस पर उसे तेईस हजार आठ सौ रुपये भेजे। बाद में ठगों ने डराया और धमकाया तो उसने लगभग 40 लाख रुपए भेज दिए। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। राजधानी जयपुर के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे को फिर बम से उड़ाने की धमकी मिली है। इस धमकी के बाद पुलिस प्रशासन में हड़कंप मच गया है। बता दें कि पिछले तीन दिन में ये दूसरी बार है जब जयपुर एयरपोर्ट को बम से उड़ाने की धमकी मिली है। एयरपोर्ट प्रशासन को मिले मेल में एयरपोर्ट पर कई जगह एक्सप्लोसिव प्लांट करने की धमकी दी गई है। साथ ही तीन विमानों में भी एक्सप्लोसिव प्लांट के लिए जिक्र किया गया है। धमकी देने वाले ने लिखा कि हम जयपुर एयरपोर्ट को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाना चाहते थे। इधर धमकी भरे संदेश के बाद सीआईएसएफ और राजस्थान पुलिस द्वारा सर्च ऑपरेशन चलाया गया। बता दें कि तीन दिन पहले भी जयपुर एयरपोर्ट को बम से उड़ाने की धमकी मिली थी। हालांकि गनीमत रही कि एयरपोर्ट पर सघन तलाशी अभियान के बाद कोई बम या विस्फोटक वस्तु नहीं मिली थी। हनुमानगढ़ जिले की पोक्सो कोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुनाते हुए नाबालिग के दुष्कर्म के आरोपी को 20 साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही आरोपी पर एक लाख पचपन हजार का जुर्माना भी लगाया है। पोक्सो कोर्ट के विशिष्ट लोक अभियोजक विनोद डूडी ने बताया कि 28 दिसंबर 2020 को गोगामेड़ी थाने में मामला दर्ज करवाया गया था, जिसमें बताया गया कि आरोपी अरुण ने पिस्तौल की नोक पर नाबालिग से दुष्कर्म किया था। पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार कर कोर्ट में चालान पेश किया, जिसके बाद कोर्ट ने मामले की सुनवाई करते हुए आरोपी को 20 साल के कठोर कारावास की सजा सुनाई। पंजाब के जलंधर में पुलिस ने अब तक की सबसे बड़ी नशे की खेप बरामद की है। जलंधर सिटी पुलिस ने करीब 48 किलो हेरोइन के साथ एक महिला सहित तीन नशा तस्करों को गिरफ्तार किया। बरामद हेरोइन की मार्केट वैल्यू करीब 250 करोड़ रुपए बताई जा रही है। गिरफ्तार किए गए आरोपी जलंधर और नवां शहर के रहने वाले हैं। पूरा का पूरा सिंडिकेट पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, तुर्की और कनाडा से चल रहा था। आरोपियों से पुलिस ने करीब 21 लाख रुपए की ड्रग्स मनी और नोट गिनने वाली मशीन भी बरामद की है। भारत में उक्त तस्करों का नेटवर्क जम्मू कश्मीर और गुजरात से चल रहा था। दोनों राज्यों में गिरफ्तार किए गए आरोपियों के सरगना बैठे हुए हैं, जिन्हें लेकर फिलहाल सिटी पुलिस जांच कर रही है। आरोपियों से पुलिस ने तीन लग्जरी गाड़ियां भी बरामद की हैं।
स्कूल बसों में सफर करने वाले नन्हे बच्चों का सफर अब अधिक सुरक्षित होगा। बसों में सफर करने वाले बच्चों और बस में होने वाली सभी गतिविधियों पर नजर रखी जाएगी। इसके लिए बस के आगे पीछे और अंदर कैमरे लगाने अनिवार्य होंगे। परिवहन विभाग सात साल बाद नियमों में बदलाव करने जा रहा है। ये नियम लागू होने पर स्कूल संचालक परिवहन व्यवस्था ठेके पर देने के बाद भी बच नहीं सकेंगे। नए नियमों में स्कूल बस संचालकों और पेरेंट्स दोनों की ही जिम्मेदारियां तय की गई हैं। दिशा निर्देश सड़क सुरक्षा प्रकोष्ठ की ओर से तैयार किए जा रहे हैं। इन्हें फाइनल मंजूरी डिपार्टमेंटल कमेटी और अतिरिक्त मुख्य सचिव परिवहन की ओर से दी जाएगी। अफसरों के मुताबिक नए शैक्षणिक सत्र से लागू कर दिया जाएगा। स्कूल संचालकों को प्रत्येक बाल वाहिनी बसों पर आगे पीछे और अंदर कैमरे लगाने होंगे। इन कैमरों की लाइव रिकॉर्डिंग स्कूल प्रबंधन देख सकेंगे। अजमेर के अलवर गेट थाना क्षेत्र में ट्रांसपोर्ट कंपनी के मालिक से धोखाधड़ी का मामला सामने आया। ट्रक चालक पांच लाख बानवे हजार कीमत का तेरह टन स्क्रैप लेकर फरार हो गया। सुभाष नगर निवासी नटवर ओझा ने बताया कि उसकी फर्म ट्रांसपोर्ट का व्यवसाय करती है। उसकी फर्म के कार्यालय पर एक ट्रक ड्राइवर हरियाणा निवासी गुरजीत सिंह ने पंजाब के लिए माल भरवाने की बात कही थी। इसके बाद उसने गोविंदगढ़ पंजाब के लिए उसके ट्रक में पांच लाख बानवे हजार रुपये कीमत का तेरह टन स्क्रैप भरवा कर भेजा, लेकिन चार दिन बाद भी ट्रक ड्राइवर माल लेकर पंजाब नहीं पहुंचा। ड्राइवर से संपर्क किया तो उसने झांसा दिया कि फाइनेंस कंपनी ने उसका ट्रक सीज कर दिया है। कुछ दिनों बाद ड्राइवर को कॉल किया तो उसने अपना फोन बंद कर लिया। पुलिस ने मामला दर्ज कर ट्रक की तलाश शुरू कर दी है। राजस्थान क्राइम ब्रांच की ईमेल आईडी हैक करने वाले एक जालसाज को दिल्ली पुलिस के सहयोग से पकड़ा है। आरोपी दसवीं पास है और क्राइम ब्रांच की ईमेल आईडी को हैक करने के बाद कई लोगों के बैंक खाते फ्रीज करवा चुका है। राजस्थान क्राइम ब्रांच को इसकी भी भनक नहीं लगी। जयपुर निवासी शोएब का बैंक खाता फ्रीज हुआ और उसने पुलिस से संपर्क किया, तब हैकर्स की करतूत का पता चला। कमिश्नरेट की साइबर थाना पुलिस ने मामले की जांच के लिए क्राइम ब्रांच की टीम को बुलाया। क्राइम ब्रांच की टीम ने दिल्ली पुलिस की मदद से उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद निवासी हैकर सौरभ साहू को गिरफ्तार किया। पुलिस आरोपी से गैंग के अन्य सदस्यों के संबंध में पूछताछ कर रही है। बताया जाता है कि आरोपी ने कई नेताओं, अभिनेताओं व रसूखदारों का डेटा भी चुरा रखा है। राजस्थान क्राइम ब्रांच आरोपी से पूछताछ करने में जुटी है। राजस्थान में एक के बाद एक वेस्टर्न डिस्टरबेंस आने का सिलसिला जारी है। राजस्थान उत्तर पश्चिम इलाके में एक्टिव हुए वेस्टर्न डिस्टरबेंस के कारण हनुमानगढ़ और श्रीगंगानगर के इलाकों में बारिश हुई। आंधी बारिश के साथ कई जगह बिजली चमकी। मौसम में हुए इस बदलाव से इन शहरों में दिन और रात का तापमान सामान्य से नीचे आ गया। मौसम केंद्र जयपुर के मुताबिक इस सिस्टम का प्रभाव उत्तर पश्चिम राजस्थान के जिलों में देखने को मिला। बीकानेर संभाग के जिलों में आसमान में बादल छाने के साथ दिन में धूल भरी हवाएं चली और कहीं-कहीं हल्की बारिश या बूंदाबांदी भी हुई।
मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के अनुसार इन जिलों के अलावा चूरू, नागौर, जोधपुर और बाड़मेर में भी धूल भरी आंधी चली। मौसम केंद्र के मुताबिक राजस्थान में आज से मौसम साफ होने लगेगा, जो अगले तीन दिन रहेगा। जयपुर के झोटवाड़ा एरिया में बिल्डिंग के निर्माणाधीन हिस्से से शटरिंग गिरने से व्यक्ति की मौत हो गई। दरअसल व्यक्ति अपनी दुकान खोलने के बाद बोर्ड लगाने बाहर निकला था, बोर्ड लगाकर वापस आ रहा था। इस दौरान शटरिंग में काम आने वाले लकड़ी के प्लेट का बड़ा हिस्सा सिर पर गिर गया। इससे वह गंभीर घायल हो गया। इलाज के लिए हॉस्पिटल में भर्ती करवाया, जहां उसकी मौत हो गई। झोटवाड़ा थाने के जांच अधिकारी प्रभु सिंह ने बताया, कालवाड़ रोड सिंधी कॉलोनी निवासी बहत्तर वर्षीय त्रिलोक चंद अपनी दुकान खोलने के लिए रघुनाथपुरी कॉलोनी में बने केके टावर में आए थे। इसी कॉम्प्लेक्स में चौथी मंजिल पर निर्माण कार्य चल रहा है। तभी मजदूरों से शटरिंग में काम आने वाला फट्टा गिर गया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है।